Hi guys welcome to our channel आज की वीडियो में हम लोग एक ऐसी कंपनी के स्टॉक के बारे में डिस्कशन करेंगे, जो कि फ्यूचर में बहुत अच्छा परफॉर्म करता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि कंपनी में एक नहीं, बहुत सारे ऐसे पॉजिटिव फैक्टर्स हैं, जिनकी वजह से मुझे लगता है ये जो स्टॉक है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म फ्यूचर में कर सकता है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो स्टॉक है वो आपको बहुत अच्छे डिस्काउंट पर मिल रहा है। तो अगर आप चाहें तो इस टाइम इस स्टॉक में बाइंग कर सकते हैं, लेकिन हमें अपना सारा फंड एक साथ इस स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं करना है। जितना फंड, जितना अमाउंट आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहें, उसका ट्वेंटी परसेंटेज जो है वो आप अभी इन्वेस्ट कर सकते हैं और मार्केट की सिचुएशन देख सकते हैं। हो सकता है मार्केट में और करेक्शन देखने को मिले तो उस टाइम आप लोग इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये कौन सा स्टॉक है, क्या पॉसिबिलिटीज है, सारी चीज़ें वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो में आप लोगों को एंड तक बने रहना है। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पर फ़र्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें, जिससे कि आपको डेली इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइमली मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को, जानते हैं हमारे उस multibagger stock के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कंपनी के फाइनेंशियल्स की और उसके बाद सारी चीज़ें क्लियर करेंगे। क्योंकि जब भी आप किसी भी कंपनी के स्टॉक में इन्वेस्ट करने जाएँ, सबसे पहले उसके फाइनेंशियल्स ज़रूर चेक कर लें। फाइनेंशियल्स देखकर हमें कंपनी की पूरी हिस्ट्री पता चल जाती है, फ्यूचर में कैसा करेगी, सारी चीज़ें हमें कंपनी की मैनेजमेंट क्वालिटी वगैरह फाइनेंशियल्स देखकर ही क्लियर होती हैं। तो आप लोग देखिए कंपनी की जो सेल्स हैं, कंपनी की सेल्स 2018 में 1797 करोड़ की थी, जो कि 2021 में इंक्रीज होकर 2384 करोड़ यहाँ पर हो गई। मतलब पिछले चार सालों के अंदर कंपनी की सेल्स में हमें बहुत अच्छी ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली है। बट थोड़ी सी डिसअपॉइंटेड ग्रोथ हमें 2021 में मार्च 2020 के कंपैरिजन में देखने को मिली है, बट जो बिल्कुल ना के बराबर है। बट ये सिचुएशन ही ऐसी है, आप लोग सभी जानते हैं 2020-21 कोविड की सिचुएशन थी, उसके बाद भी कंपनी ने अपने आप को मेंटेन किया, जो कि बहुत बड़ी बात है। एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो मार्च 2018 में कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो 270 करोड़ का था, जो कि इंक्रीज होकर 2021 में 409 करोड़ हो गया। एंड कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो एवरी ईयर इंक्रीज हुआ है। अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट का मतलब क्या होता है, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट का मतलब होता है कंपनी का जो मेन बिज़नेस है, मेन ऑपरेशन है, उससे कंपनी कितना प्रॉफिट जनरेट कर रही है, उसे हम लोग ऑपरेटिंग प्रॉफिट कहते हैं। एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो 17 परसेंटेज ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखने को मिल रहा है। और ऐसा बिज़नेस जिसके अंदर हमें अच्छा मार्जिन देखने को मिले और मार्जिन इंक्रीज भी हो धीरे धीरे करके, उस स्टॉक में हम लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें कॉम्पिटेटिव एडवांटेज बहुत अच्छा देखने को मिलता है, जो कि किसी भी शेयर होल्डर के लिए बहुत ही बड़ा पॉजिटिव पॉइंट हो जाता है। तो कंपनी की सेल्स ऑपरेटिंग प्रॉफिट बहुत बढ़िया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज देखते हैं कंपनी का नेट प्रॉफिट।
आप लोग देखिए 2018 में 123 करोड़ का कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट था एंड ये जो नेट प्रॉफिट है वो इंक्रीज होकर 2021 में 271 करोड़ हो गया। मतलब चार सालों के अंदर कंपनी के नेट प्रॉफिट के अंदर बहुत अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिली है। डबल से भी ज़्यादा कंपनी का नेट प्रॉफिट हो गया लास्ट फोर इयर्स में एंड एवरी ईयर कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है। कोविड का इम्पैक्ट भी कंपनी के प्रॉफिट पर नहीं रहा है। थोड़ी सी सेल्स में ज़रूर देखने को मिली बट कंपनी ने प्रॉफिट मेंटेन किया। ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो ट्वेंटी रुपीज की ईपीएस पर कंपनी काम कर रही है। तो कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में कोई भी एरर हमें देखने को नहीं मिल रही। बहुत बढ़िया कंपनी के जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है वो मेंटेन हो रहा है। कंपनी जो है लगातार ग्रोथ कर रही है। तो मुझे लगता है इसका जो शेयर प्राइस है वो भी इसी तरीके से ग्रो ही करेगा। कंपनी की बैलेंस शीट की और बात कर लेते हैं, क्योंकि बैलेंस शीट भी बहुत स्ट्रॉन्ग रोल प्ले करती है किसी भी कंपनी की ग्रोथ में। तो आप लोग देखिए बैलेंस शीट में कंपनी के रिजर्व्स, कंपनी की जो रिजर्व्स हैं वो एवरी ईयर इंक्रीज हो रही हैं। प्रेजेंट ईयर में 1835 करोड़ की टोटल रिजर्व देखने को मिल रहे हैं। कोई भी डिप कंपनी के रिजर्व्स में नहीं है। अब कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी, इसलिए कंपनी की रिजर्व्स इंक्रीज हो रही हैं, जो आप लोग समझ सकते हैं। और बोरिंग की बात करें मतलब कंपनी के ऊपर डेट की, तो कंपनी के पास 204 करोड़ का डेट है। बट ये जो डेट है कंपनी एवरी क्वार्टर में रिड्यूस कर रही है और ये जो डेट है वो रिजर्व्स के कंपैरिजन में बहुत कम है। तो हम कंपनी को Debt फ्री कंपनी ही मानेंगे और इस तरीके से अगर कंपनी अपना डेट कम करती है तो बहुत जल्दी कंपनी जो है वो Debt फ्री हो जाएगी। फिक्स एसेट्स की बात करें तो 808 करोड़ के फिक्स एसेट्स हमें देखने को मिल रहा है। मतलब जो प्रमोटर्स है, जो मैनेजमेंट है, जो कमा रहे हैं, वो बिजनेस में री इन्वेस्ट कर रहे हैं, मतलब कि बिजनेस को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। अब बिजनेस इंक्रीज होगा तो कंपनी को प्रॉफिट ज्यादा होगा एंड कंपनी को प्रॉफिट होगा तो कंपनी का शेयर प्राइस भी इंक्रीज होगा, जहाँ से हमें भी प्रॉफिट होगा। एंड इन्वेस्टमेंट की बात करें तो 135 करोड़ का इन्वेस्टमेंट भी हमें देखने को मिल रहा है। तो कंपनी के फाइनेंशियल्स, कंपनी की बैलेंस शीट बहुत बढ़िया, कोई भी प्रॉब्लम कंपनी के फाइनेंशियल्स में कंपनी की बैलेंस शीट बनाई है। तो इस हिसाब से आप लोग भी इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको इस स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए थोड़ा सा point of view long term का ही रखना है। शॉर्ट टर्म के लिए अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल भी इन्वेस्ट ना करें। तो अब तक हम लोग जिस स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं, इस स्टॉक का नाम है रेडिको खेतान लिमिटेड। 929 रुपीज का ये स्टॉक है। इस स्टॉक में हमें फ्राइडे को ऑलमोस्ट एट परसेंटेज की तेजी देखने को मिली है। ये जो कंपनी है रेडिको, ये India leading foreign liquor manufacture करने वाली कंपनी है। बहुत ही पुरानी कंपनी है। 1943 में कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी। India leading foreign liquor manufacture करती है और ये कंपनी जो है वो I am F L के ब्रांड से प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करती है। स्पेशली कंपनी जो है वो एट पी एम जैसे विस्की मैन्युफैक्चर करती है। इसका जो फेमस ब्रांड है ये एट पी एम। और कंपनी के ऊपर आप लोग ध्यान रखें, मुझे लगता है रेडिको खैतान लिमिटेड जो है वो इन्वेस्टर को फ्यूचर में बहुत अच्छे रिटर्न दे सकती है। प्रेजेंट में करंट मार्केट प्राइस nine hundred twenty seven rupees देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग इसका अभी का टारगेट बात करें इनिशियली तो मुझे लगता है ये जो स्टॉक है यहाँ से वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज तक जा सकता है।
और लॉन्ग टर्म की बात करें तो यहाँ से ये जो स्टॉक है वो टेन एक्स ग्रोथ भी दिखा सकता है अगर आप विजन लॉन्ग टर्म का रखेंगे तो। लास्ट मंथ की बात करें तो पिछले लास्ट मंथ में ये जो स्टॉक है वो ऑलमोस्ट फोर्टीन परसेंटेज डिस्काउंट पर मिल रहा है। आप चाहे तो इस टाइम बाइंग कर सकते हो। सिक्स मंथ के रिटर्न्स के बारे में बात करें तो सिक्स मंथ में सेवन परसेंटेज के पॉजिटिव रिटर्न यहाँ पर दिखाई देना है। लॉन्ग टर्म व्यू देखते हैं कंपनी के पिछले एक साल की बात करें तो पिछले एक साल में 55.89 परसेंटेज के पॉजिटिव रिटर्न यहाँ पर कंपनी ने बना कर दिए हैं। पाँच साल की बात करें तो पिछले पाँच साल में कंपनी ने 624 परसेंटेज के पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं। और लॉन्ग टर्म जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर इस तरीके से कंपनी रिटर्न देती है पाँच साल में तो बहुत अच्छे रिटर्न हम इन्हें कहते हैं। एक साल में कंपनी जो है वो अपना पैसा डबल से भी ज़्यादा कर रही है। तो लॉन्ग टर्म को पॉइंट ऑफ़ व्यू रखिए। जब भी किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करें तो अच्छा स्टॉक है तो अच्छे स्टॉक में आप लोग हमेशा लॉन्ग टर्म में ही रखें, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ही स्टॉक जो है वो रिटर्न्स बना कर देते हैं। शॉर्ट टर्म में पेनी स्टॉक्स वगैरह दे सकते हैं, बट उनमें रिस्क ज़्यादा है। लेकिन अगर आप लोग टेंशन फ्री होकर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अच्छी क्वालिटी स्टॉक्स में लॉन्ग टर्म के लिए ही इन्वेस्ट करें, because ऐसे स्टॉक्स जो होते हैं उनमें फेल्यूर होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं। करंट मार्केट कैप की बात करें तो ट्वेल्व थाउज़ेंड करोड़ का मार्केट कैप है। स्मॉल कैप की कंपनी है तो ग्रोथ पोटेंशियल वैसे ही बहुत ज़्यादा है। 52 वीक हाई से काफ़ी अच्छे डिस्काउंट पर मिल रहा है। स्टॉक पी की बात करें तो 44 के पी पर ट्रेड कर रहा है। आप लोग कह सकते हैं थोड़ा सा पी ज़्यादा है, बट मुझे नहीं लगता इससे पी कम पर देखने को मिले ये stock. Return on capital employed 19 percentage, return on equity 16 percentage, दोनों रेशियो यहाँ पर एवरेज मेंटेन हो रहा है। दो रुपए की फेस वैल्यू में कंपनी काम कर रही है। फ्री कैश फ्लो की बात करें तो 268 करोड़ का फ्री कैश फ्लो कंपनी के पास है एंड 20 के ईपीएस में कंपनी काम काज कर रही है। प्रमोटर्स के पास 40 परसेंटेज स्टेक होल्ड कर रहे हैं। प्रमोटर्स के कोई भी शेयर प्लेज नहीं है, तो कंपनी के फाइनेंशियल्स बहुत बढ़िया है, कोई भी प्रॉब्लम मेरे अकॉर्डिंग तो नहीं है। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स रेडिको खेतान लिमिटेड को लेकर जो कि आप लोगों के साथ मैंने शेयर किए हैं। बहुत अच्छा स्टॉक है एंड लॉन्ग रन के हिसाब से अगर आप लोग इस स्टॉक को होल्ड करते हो तो लॉन्ग टर्म में कंपनी बहुत अच्छे रिटर्न बना कर देगी। शॉर्ट टर्म के लिए अभी हम लोग कुछ नहीं कह सकते हैं, बट अगर लॉन्ग टर्म का विजन है तो आप लोग इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। होपफुली आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी एंड मैं आपसे कहना चाहूँगी ये जो वीडियो वो सिर्फ एजुकेशन पर्पज के लिए, कोई भी बाइंग रिकमेंडेशन नहीं, तो इन्वेस्ट करने से पहले अपनी खुद की रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करें, उसके बाद ही इस स्टॉक में इन्वेस्ट करें। Thank you for watching this video. Like and subscribe our channel. Thank you.